स्लिप्स लगा दिये हैं यहां इनकी बाहर निकलती हुई गेन से तो बचके ही रहे बल्ले बस बहुती कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अम्पायर नॉट आउट देते हुए जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बहुती अक्रामक फील्ड लगा रखी है विकेट की तलाश में यह एक बहुती अच्छी रंड नीती हो सकती है बहुती खराब गेन और यह वाइट बॉल उठा के केल दिया है क्याप में गई और यह बैतरीन चौका दूसरी ओवर की शुरुआत यहां स्पिनर से करवाया जा रहा है बल्लेबास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए ओ बहुती बेदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होम वक करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा इथा के खेल दिया है क्याप में गई और यह पैतरीन चौका एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे अमपार का इशारा वाइट बाल अमपार का इशारा वाइट बाल रचार वाइट रचार वाइट वाइट बाल बहुती कन फिदियंट बहुती आपील यहा बॉलर थी और अमपायर नोट आउत देते हुए बहुत ही खराब के नरी वाइट बाल अमपार का इशारा वाइट बाल बोलिंग में परिवर्दन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गिनबाजी करनी होगी यहाँ बड़ी अटाइमिंग टेकरन पसानी से पुरी किया सकती है और बल्ले बास दो रहन का कॉल देते हुए और यह आउट बहुत ही बहतेरी इंपक अन थ्रोग दिगाश होकर पैविलें ते तरफ लाटते हुआ क्याच आउट हो जाओ बोल्ड हो जाओ लेकिन रनाउट कभी मत हो ना अक्सर देखा गया है के रनाउट मैच की परिस्तिती बदल देती है क्याच में खेर दिया है दो रन की कोशिश होगी यहाँ बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेवाजों की पीछ में अच्छी रनी में ट्वीन दुएंड विकेट्स पावर प्ले समाप्त होने के बाद अब फील तो खुल चुकी है अब इन्हें सिंगल्स और डबल्स की मदद से एक लंबी साजेदारी की कोशिश करनी चाहिए बहुत ही कॉंफिडेट अपील यहां बोलन थी और अमपाईर नॉट आउट देते हुए वो बहुत ही बेधरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है और यह बोल्ड बेहतरीन गेंबाजी रिराश होकर पैविलिन दे तरफ लॉट दे हुए बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर थी और अमपायर नॉट आउट देते हुए जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए अवा में केल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट ओ बहुत ही बहतरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा पुरी शिदद से फोकस बनाए रखना होगा यहां वरना यह गेम हाथ से निकलते देर नहीं लगेगी अहलारान तेजी से लेते हुए बहुती बढ़ी है तालमेल दोनों बल्लेवाजों की पीच में अच्छी रनी मिट्वीन देविकेट्स उठा के केल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है अमपार का इशारा वाइट बॉल अब थोड़ा पल्ला गुमाओ मेरे भाई एक और दो रन से तो मैच नहीं चीतोगे बहुत ही खराब गेल और यह वाइट बॉल जजाकत से खेल दिया है सिंगल के अगफुट पे ही खेलने की कोशिच में अपनी विकेट गवा देते हैं क्या मैच देखने का आफसर प्राब्द हुआ है आज स्टेडियूम खचा-कच बरी हुई और मैच अपने आखरी ओवर तक जाती हुई और यह शॉट बस एक रन ही निकाल पाए रन आउट का चांस बहुत ही करीबी मामला दिवाश होकर पेविलिंग दे तरफ लॉटते हुई क्याच आउट हो जाओ बोल्ड हो जाओ लेकिन रन आउट कभी मत होना अक्सर देखा गया है के रन आउट मैच की परिस्तिती बदल देती है काभीले तारीफ केत पास और अभी सब्दूश लगए है केत पास बल्ले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए बहुती बढ़ी अगीन जितनी तारीफ करो इतनी ही करने शानदार गेन बाजी इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुती सूजबूज और नियन तरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनु चाहिए यहां बहुती बढ़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वींद विकेट्स स्लिप्स लगा दिये हैं यहां इनकी बाहर निकलती हुई गेन से तो बचके ही रहे बल्ले बाज दो रन का कॉल बहुती बढ़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वींद विकेट्स जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बहुती अच्छी थाल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में बढ़ी आराट्वींद विकेट्स बहुती कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नॉट आउट देते होगा अगर इनोंने अभी एक शोर्ट पिच बॉल डाल दी बल्ले बास को पूरी तरह जुपे रहां की तक दिल्बि बॉल दीपड़ी मेंहें थे